छोटी भावी आपने मेरा माई का लोटा दिया पेड़ पवधे खेत और घर सब तेजी से पीछे की योर भाग रहे थे और मेरा मन भी मेरे बच्पन की योर भाग रहा था असोग भाईया मैं और बिनीत जीसे प्यार से मैं बीनू कहती अपने मा बाबुजी के साथ बनारस में रहते थे बाबुजी पोष्ट ओफिस में बड़ा बाबु थे मा एक घरेलू महिला पुस्तैनी घर था हमारा बनारस में कमाई तो ज्यादा नहीं थी बाबुजी की लेकिन प्रेम बेहिसाब था तीनो भाई बहन संग संग खेलते बड़े हो रहे थे बहुत मेहनत से बाबुजी और मा ने हम तीनो भाई बहन को पढ़ाया लिखाया था असोक भाईया की नौकरी बैंक में लग गई अच्छी नौकरी थी रिस्ते भी बड़े बड़े घरों से आने लगे सब देख सुन के रिचा भाभी का परिवार पसंद आ गया सबको भाभी भी देखने में सुन्दर और पढ़ी लिखी थी जल्दी सादी हो गई माय का स्मृत था भाभी का खुब दहेज मिला साथ में भाभी का समान भी एक से बढ़ कर एक था इतने सुन्दर सुन्दर गहने कपड़े मेकप का समान देख मेरी आँखे फटी रह जाती उम्र भी ऐसी ही थी की स्वतह मन अकर्सित हो जाता एक दिन भाभी को कमरे में नौपा उनकी लिपिष्टिक लगाने लगी तभी भाभी ने देख लिया और घर में हंगामा मचा दिया खबरदार जो मेरी समान को हाथ भी लगाया कभी देखा भी है ऐसी ब्रांडेड मेकप के समान को आखे दिखाती भाभी मुझे बरस पड़ी और मा ने अपनी कसम दे मुझे चुप करा दिया उमीद थी असुक भाईया सायद भाभी को कुछ कहे पर बड़े घर की बीबी और देखेज के समान ने उनकी बुद्धी बदल दी थी ओ भी आये और मुझे ही नाट कर चले गए और अपमानित होकर भी मैं चुप लगा बैठी रही घर में आने वाले समय को सायद बाभू जी ने भाप लिया था और जल्दी मेरी साधी नवीन से हो गई ससुराल ऐसा मिला जहां पहले से ही मेरी सासु माने हर रंग हर ब्रांड के मेकप और कपडों से मेरा कमरा सजा दिया था इधर मैं विदा हुई और साल लगते लगते मा बाभू जी भी एक एक कर चले गए असुक भाईया तो भाभी के पल्लू से पहले ही बंध गए थे और भाभी ने भी मुझसे कोई संबंध रखना उचित नहीं समझा मेरा मायका अब खतम हो चुका था फिर भी हर तीज तेवहार में मायके के यादू की टीस उठती और स्वतह दब भी जाती कुछ सालों बाद बीनू की नौकरी भी लग गई और अपने साथ काम करने वाली एक लड़की से उसने कोट मैरिज भी कर लिया करता भी क्या कोई बड़ा था भी नहीं जो उसे घोड़ी चड़ाता एक जटकी से ट्रेन रुकी खिडकी से जाग कर देखा तो बीनू नजर ही नहीं आ रहा था दिल घबरा उठा दिल्ली जैसे सहर में बीनू नहीं आया लेने तो क्या करूंगी मैं अभी सोची रही थी कि आवाज आई दीदी पलट के देखा तो बीनू था मेरा भाई कितना बड़ा हो गया है रेतू बीनू कह गले लग गए हम दोनों भाई बहन आखे आशू में डूब गई हम दोनों की चलो दीदी समान उठा हम घर की योर चल दिये दर्वाजा रितू ने खोला मेरी बीनू की पतनी गुलाबी सूट बड़ी बड़ी आखे और मुस्कुराता चेहरा जट से मेरे पैरचू गले लग गई जे सेबर्सों से जानती हो मैंने वीनू को देखा तो वो भी मुस्कुरा रहा था सफर कैसा था देदी बढ़िया था रितू कोई परिसानी नहीं हुई मैंने कहा नहा धोकर आई तो खाना तयार था देखो दीदी सब कुछ तुम्हारी पसंद का बना है आज ये देखो दही बड़े भी बनाये हैं रितू ने याद है मा बनाया करती थी और आप चुपके चुपके कितना खा जाती थी उत्सा से बीनू बोलता जा रहा था खाना बहुत स्वाद बना है रितू मेरी कहते हैं बच्चो सा चहरा खिल उठा दो दिन रही वहां और दोनो दिन मेरे छोटे भाई भाभी ने मुझे सीर आखो पे बिठा के रखा थोड़ा अजीब भी लगे आदत ही नहीं थी मायके के ठाठ और मायके के लाड लगवाने की वापस आने वाले दिन रितू सुन्दर सी साड़ी बिन्दी सिंदूर और एकलिफाफा लेकर आई ये भी रख लीजिये दिदी नहीं नहीं इसकी क्या जुर्रत है रितू क्यों नहीं दिदी अगर माजी होती तो आपको देती न फिर भी आप मना करते हैं क्या ये तो आपका हक है तो हक से लीजिये दिदी अपनी छोटी भावी के मुह से ये सब सुन्द आखे बरस पड़ी सच कहारी तो ये तो मेरा हक है जरूर लूंगी और दोनों ननद भावी गले लग रो पड़ी हमें देख बीनों की आखे भी भर आई मुझे पता है दिदी इतनी बार बुलाने पर भी आप क्यों नहीं आती थी लेकिन दिदी सारी भावियां एक सी नहीं होती आपका मायका हमेशा बना रहेगा ये मेरा वादा है अपने भाई भावी को धेरो आसिरवाद और प्यार दे मैं आ गई वापस अपने ससुराल अगली छुटियों में वापस जाने को क्योंकि मेरी छोटी भावी ने आज मेरा मायका जो लोटा दिया था दोस्तों आपको हमारी कहानी कैसी लगी आप इसे लाइक सेर कमेंट करके बताईएगा अरोज ऐसी ही नई नई कहानिया सुनने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यवाद सेर करेंब कookieो सुनने के लिए हमारी को सुनने केल D कर आपको झाल झाल